Today I will discuss about the method of expressing concentration of solution. आज हम लोग ये सीखने वाले हैं कि कंसंट्रेशन जो होते हैं solution के, उसको हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं। बट हमको ये समझना है कि कंसंट्रेशन के टर्म में कौन-कौन से आते हैं, कौन-कौन सी क्वांटिटी जो होती है वो कंसंट्रेशन के टर्म में होती है। तो हम यहाँ समझते हैं, जो पहला हमारा होता है परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, दूसरा आपका होता है परसेंट डब्ल्यू बाई वी, तीसरा आपका होता है percent V by V, fourth P P M, fifth P P B. मतलब आप इसको बोलोगे mass percentage, mass percentage, mass volume percentage, next volume percentage, part per million and last part per billion. यहाँ पे हम लोग वन बाय वन एक एक टर्म को डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है percent W by W, percent W by V, percentage V by V, P P M and P P B. आपको एक बात समझना है कि यहाँ पे हमारा percent, percent in the sense per hundred, जैसे आपने सुना होगा कि आपका रिजल्ट एटी परसेंट आता है, मतलब आपने हंड्रेड में कितना स्कोर किया है, एटी। ओके, तो यहाँ पे परसेंट का मतलब हुआ पर हंड्रेड, हंड्रेड में कितना। तो आइए हम लोग यहाँ पे वन बाय वन एक एक चीज़ों को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट हमारा होगा मास परसेंटेज। मास परसेंटेज को हम लोग वेट परसेंटेज भी बोल सकते हैं। तो आइए हम लोग समझते हैं यहाँ पे कि मास परसेंटेज होता क्या है। मास परसेंटेज को हम लोग बोलते हैं, देखो यहाँ पे आपको समझना है, अगर कोई क्वेश्चन देता है आपको कि ten percent W by W calcium carbonate, okay, ten percent the sense ten gram of C A C O three present in hundred gram of solution, hundred gram of solution. तो आप यहाँ पे बोलना कि weight of solute per hundred gram of solution. तो आप इसको डिफाइन कैसे करोगे कि weight of solute per hundred gram of, per hundred gram of solution. कोई सपोज that आपके पास हंड्रेड ग्राम का solution है, इसमें जो अमाउंट प्रेजेंट होगा सैल्यूट का पर ग्राम में, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं percent W by W. It is known as mass percentage. Okay, आइए इसका हम लोग फार्मूला देखते हैं। Percent W by W equal to अगर हम solution के टर्म में लेते हैं तो देखिए क्या होता है, आपको पता ये भी है कि जो solution होता है, solution equal to solute plus solvent, solution equal to solute plus solvent होता है। तो यहाँ पे हमको देखना है परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू को, percent W by W in the sense कि आप यहाँ पे बोलोगे, आप बोल सकते हो कि वेट ऑफ सैल्यूट, यहाँ पे आप लिखना कि weight of solute divided by weight of solution into hundred, ये फार्मूला होता है। जैसे और कई बुकों में आपको यहाँ पे फार्मूला दिख सकता है, दूसरा फार्मूला इसका कि percent W by W equal to weight of solute. यहाँ जरूरी नहीं कि आप सैल्यूट लो, यहाँ पे सॉल्वेंट भी हो सकता है या कोई एक कंपोनेंट हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो आपका solution होता है, ये solution में दो कंपोनेंट होते हैं। तो अगर कंपोनेंट के टर्म में है तो component first, after then component second, आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं solution के कंसंट्रेशन की, तो इसलिए हम यहाँ पे ले रहे हैं कि weight of solute divided by weight of solute plus weight of solvent into hundred. ये हुआ आपका, ये हमारा है मास परसेंटेज। ओके, अगर हम यहाँ पे लेते हैं, अगला हमारा हो जाएगा परसेंट डब्ल्यू बाई वी। तो हम यहाँ पे देखते हैं अगला परसेंट डब्ल्यू बाई वी। इसके लिए आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर इसमें आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा दूसरा कंसंट्रेशन टर्म है percent W by V, which is known as the mass volume percentage. तो इसको आप डिफाइन कैसे करेंगे? देखो, आपको यहाँ समझना है कि यहाँ पे V वॉल्यूम का कोई solution है जिसको हम, जिसकी क्वांटिटी 100 ml लेते हैं। कितना लेना है आपको? 100 ml लेना है। तो आप समझना कि amount of solute dissolve in 100 ml of solution is known as the percentage W by V. तो याद रखना है आपको कि इसको आप, इसका जो फार्मूला बनाते हो ये आपको होता है percent W by V equal to mass of solute by volume of solution, volume of solution किसमें लेना है? एम एल में लेना है, और यहाँ पे सैल्यूट का वेट ग्राम में होता है इंटू हंड्रेड। थर्ड हमारा जो होता है परसेंट we by we, जिसको आप बोलते हो वॉल्यूम परसेंटेज, वॉल्यूम परसेंटेज। तो वॉल्यूम परसेंटेज का क्या होगा, आप यहाँ लिख सकते हो कि percent V by V equal to volume of solute divided by volume of solution into 100। ये हमारा percent W by W and percent V by V का फार्मूला हो। Question है, a solution contain 40 gram of NaCl in 320 gram of water. Calculate the concentration in term of first mass by mass percentage of solute, second mass by mass percentage of the solvent. तो आप यहाँ पे पकड़ने की कोशिश करो कि सैल्यूट कितना है और सॉल्वेंट कितना है। सैल्यूट और सॉल्वेंट को लेकर आप फाइंड कर सकते हो solution का। उसके बाद आप यहाँ पे कंसंट्रेशन आपको फाइंड करना है एक बार percent W by W solute का, और सेकंड टाइम आपको फाइंड करना है percentage of the solvent. Okay, तो आप यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं अमाउंट ऑफ सैल्यूट कितना है। Amount of solute, solute in the sense NaCl, NaCl common salt, it is given 40 gram, and second amount of solvent that is H2O, the amount of H2O is 320 gram. Then after adding this you will find the amount of amount of solution, that is 360 gram. Okay, this is the amount of solute, amount of solvent and amount of solution. One by one we find the mass percentage in term of solute and solvent. Okay, first we, uh, find the percent W by W of solute. Then you will put the formula amount of solute, amount of solute divided by amount of solution into 100. Put the value, uh, amount, put the value of amount of solute, this is the 40, and total amount of solution is 360 100. Okay, जब आप 100 से इसको मल्टीप्लाई करते हो तो percentage W by W find होता है सैल्यूट का। अगर आप इसका कैलकुलेशन करते हैं, अगर इसका आप कैलकुलेशन करोगे तो आपको फाइनल आंसर फाइंड अप होता है 11.1%। This is the percent W by W of solute. इसको कैंसिल आउट करने पे आपको मिलता है 11.1%। अब हमको फाइंड करना है दूसरा percent W by W of, क्या फाइंड करने के लिए बोल रहा है, mass percentage of the solvent, mass percentage of solvent. तो अभी हमने आपको बताया था कि यहाँ पे जो टोटल अमाउंट आएगा सैल्यूट का, उसमें से आप सब्ट्रैक्ट करके सॉल्वेंट के अमाउंट को जो है आप टोटल, अ, फाइंड अप कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि solution equal to solute plus solvent.
तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि आप यहाँ पे कर दोगे सीधे सीधे यहाँ पे हंड्रेड माइनस, ये आप एक यहाँ लॉजिक लगा रहे हो, hundred minus amount of, amount of क्या लिखोगे आप, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट किस टर्म में, मास परसेंटेज के टर्म में। मास परसेंटेज कितना है, 11.1। तो आप यहाँ करना कि percent W by W of solvent equal to hundred minus आपको लिखना है mass percentage of solute, mass percentage of solute. तो देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, 100 माइनस मास परसेंटेज आपका 11.1। तो आप अगर इसको आप सब्ट्रैक्ट करते हो तो आपको फाइनल आंसर मिलता है यहाँ पे 80, अप्रॉक्सीमेटली इसको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो 88.9% आपको फाइंड अप होता है। तो ये आपने देखा, ये परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू किसका है, सॉल्वेंट का है। ये आपने क्या फाइंड किया है, सैल्यूट का percent W by W find किया है। तो आप देखो यहाँ पे ये है कंसंट्रेशन के टर्म में परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू का हमने आपको एक क्वेश्चन बताया। इस तरीके से आप और भी क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो। आप अगला क्वेश्चन लिखिए, calculate the mass percentage composition of copper pyrite and urea. आपको Copper pyrite और Urea में जो है आप फाइंड करोगे ईच और एवरी आइटम्स का परसेंटेज कंपोजिशन, और आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे देंगे। ओके, आपको मैं ये क्वेश्चन, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे, आपको दे दूंगा, जिससे कि आपको फाइंड करने में क्वेश्चन को आसानी होगी। Next concentration term PPM, part per million. तो आपको यहाँ समझना है कि 1 मिलियन में कितना होता है, टेन पावर सिक्स। तो हमको यहाँ पे ये जो पीपीएम और पीपीबी होते हैं, ये हम इस कंसंट्रेशन टर्म को मेडिकल फील्ड में यूज करते हैं टैबलेट्स और मेडिसिन ड्रग्स को बनाने के लिए। इससे हम पोल्यूशन को फाइंड कर सकते हैं, एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, और जो है अदर जगह भी इसको हम अप्लाई कर सकते हैं माइक्रोबायोलॉजी में और मेडिकल वर्ल्ड में। तो यहाँ पे हमको समझना है कि पीपीएम जो होता है, पार्ट पर मिलियन जो होता है, यहाँ पे 1 मिलियन में होता है टेन पावर सिक्स। तो इसका आप लिखेंगे कि PPM equal to mass of solute by mass of solution into ten power six. अभी आप इसको लिख लीजिए फार्मूला को, मैं इस पर आपको क्वेश्चन भी अभी बताता हूँ। नेक्स्ट टर्म हमारा होता है पीपीबी, जिसको आप बोलते हो part per billion. Part per billion, 1 billion में कितना होता है, 1 बिलियन में आपका होता है टेन पावर नाइन। तो आप यहाँ पे लिखोगे PPB equal to mass of solute by mass of solution into ten power nine. इन दोनों में यही डिफरेंस है, सेम चीजें हैं, बस यहाँ पे टेन पावर सिक्स होगा पार्ट पर मिलियन में और पार्ट पर बिलियन में टेन पावर नाइन होता है। ओके, इसको आप लिख लीजिए, उसका क्वेश्चन कराते हैं।
Question, a solution with mass of 1 kg contain 3 mg of solute, express this concentration in ppm and ppb। यहाँ पे सॉल्यूट का जो कंसंट्रेशन है वो 3 mg है और जो solution टोटल बता रहा है वो 1 kg का बता रहा है, मतलब 1 kg में आपका 3 mg सॉल्यूट है। आप देख रहे हो ना, बहुत वेरी लिटिल अमाउंट में है। तो यहाँ पे हमको फाइंड करना है ppm और ppb को। तो देखो यहाँ पे ये मिलीग्राम में है, इसको हम पहले ग्राम में कन्वर्ट करेंगे। तो आइए हम यहाँ पे pp जो है सबसे पहले ppb को फाइंड करते हैं। तो देखो यहाँ पे अगर मैं ppb रखूं तो देखो ppb में आप पहले आप देखो यहाँ पे ppm फाइंड कर लो। तो मास ऑफ सॉल्यूट जो होगा, यही फार्मूला आप पुट करोगे ppm का, mass of solute by mass of solution into ten power six. अगर ये फार्मूला पुट करते हो उसको ग्राम में रख करके तो आपका हो जाएगा three into ten power minus three. आप देखो यहाँ पे मास ऑफ solution क्या दिया है, है आपका वन के जी। वन के जी को ग्राम में कन्वर्ट कर लो। जब आप ग्राम में कन्वर्ट करते हो तो क्या हो जाएगा, one into ten power three into ten power six. इसको आप कैंसिल आउट करते हो तो आपका जो आंसर आता है फाइनल, ये आएगा आपका थ्री पी पी बी, ये, ये three P P sorry three P P M आएगा आपका। ये पी पी बी नहीं, ये आपका थ्री पी पी एम आया, क्योंकि हम यहाँ पे पी पी एम के कंसंट्रेशन को फाइंड कर रहे हैं। अब हमारा कह रहा है कि फाइंड करिए पी पी बी को, पार्ट पर मिलियन को फाइंड करने के लिए बोल रहा है। तो अब देखो यहाँ पे भी सेम चीजें फाइंड करोगे। मास ऑफ सॉल्यूट आपको पुट करना है three into ten power minus three, mass of solution आपका है one into ten power three into multiply with ten power nine. इसको सॉल्व करते हो आप तो आपको फाइनल आंसर आएगा कि थ्री इंटू टेन पावर कितना आना चाहिए यहाँ पे, टेन पावर थ्री आएगा। इसको आप ले जाओगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फाइनली आपका क्या होगा कि यहाँ पे नाइन है, नाइन में से थ्री सिक्स और सिक्स माइनस थ्री तो आपका क्या हो जाएगा टेन पावर थ्री। तो फाइनल आंसर आपका होगा three into ten power three P P B part per billion. तो ये आपका फाइनल आंसर होता है।